भाई साहब, rajasaab की पहली झलक आई सामने, रोमांटिक अंदाज में दिखे prabhas. यह कहानी कौन सा ग्लिम्स है, कितना स्टोरी का वीडियो कब रिलीज हो रही है, कितना बजट है मूवी का, सब कुछ इसी वीडियो में चर्चा करेंगे। आपसे बस एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि जैसे कोई नया वीडियो है तो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को शुरू बिना किसी टाइम वेस्ट किए। जहाँ आप सभी को पता है कि अभी prabhas की रिलीज कल्कि अट्ठाईस एडी ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी कलेक्शन किया है, चार सौ तीस करोड़ से ज़्यादा कलेक्शन करके बॉलीवुड में इतिहास रच दिया है, क्योंकि इसका बजट भी चार सौ करोड़ था और अपने बजट को रिकवर करके मूवी ने वर्ल्ड वाइड एक हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा कलेक्शन कर लिया है। वहीं अब वह अपनी फिल्म rajasaab को दर्शकों के लिए लेकर आ रहे हैं। उनतीस जुलाई को निर्माताओं ने फिल्म की पहली झलक साझा की थी। इसी वीडियो में prabhas की एक स्टाइलिश एंट्री लेते हैं, हाथों में फूल गुलदस्ता लिए हुए prabhas खुद का चेहरा बाइक के शीशे में देखते हैं और खुद की नज़र उतारते हैं। काफ़ी रोमांटिक होते हैं। इसी सीन में दिखाए गए काफ़ी रोमांटिक मोड में नजर आ रहे हैं। prabhas की ये फिल्म काफ़ी दिनों से चर्चा में, काफ़ी दिन से इसके पोस्टर आए थे। इससे पहले rajasaab का एक पहले लुक आया था लगभग छः महीने पहले, जिसकी सिर्फ पोस्टर पे रिलीज हुआ था और सॉन्ग आया था। हालांकि उससे ज़्यादा कोई खबर नहीं आई थी, लेकिन इससे जुड़ी कोई खास अपडेट सामने नहीं आई थी। लेकिन अब अट्ठाईस जुलाई को निर्माताओं ने आधिकारिक अकाउंट पर पोस्टर साझा किया था, लेकिन उनतीस जुलाई को इस फिल्म की पहली झलक यानी पहला ग्लिम्स भेज कर अपडेट कर दिया था इस मूवी का। अचानक इस अपडेट से प्रशंसक रोमांचित उठे। बता दें कि इसमें सुपरस्टार का शानदार अंदाज देखने को मिला है। The rajasaab एक हॉरर रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जिसका बजट लगभग दो सौ करोड़ से ऊपर है आसपास बताया जा रहा है। The rajasaab की झलक के साथ टीम ने एक बड़ा अपडेट दिया है जिसे देखकर आप सब रोमांचित। इतना नहीं, the rajasaab के साथ बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर यानी संजय दत्त, जिन्होंने हमेशा विलन का रोल निभाया है, वो कुछ भी रोल निभा सकते हैं इस मूवी में। मीडिया फैक्ट्री के जी विश्व प्रसाद इसे बड़े टिकट वाले मनोरंजन को वित्त क्यास घोषित कर सकते हैं। बता दें कि आपको विवेक कुबेटेल the rajasaab के डायरेक्शन में बात करें, इन दिनों सिनेमाघरों में चल रही कल्कि अट्ठाईस में एडी तो वो बढ़िया दुनिया भर में कलेक्शन पे कलेक्शन कर रही है। उसी के बीच में ये नए अपडेट करके लोगों को एक रोमांचित मोड ले दिया इस मूवी ने, क्योंकि सब को लोगों को पता है कि अब रोमांटिक मोड हॉरर लेकर आ रही एक्शन से, तो इन्होंने सबका दिल भर दिया है इस मूवी को। जबकि सलार आई थी उसने भी काफ़ी तहलका मचा दिया था। बात करते हैं कि ये मूवी जो काफ़ी शानदार होने वाली है, निर्माताओं ने अभिनेताओं की पसंद की खुशी को दोगुनी कर दी है, अपनी रिलीज डेट भी ऐलान कर दी है। अपनी पहली रिलीज के साथ ये फिल्म दस अप्रैल दो हज़ार पच्चीस को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। बात कर लेते हैं कि इनके बाद में कौन सी कौन सी फिल्में इनके हाथ लगी है। prabhas के बीच डार्लिंग नाम से मशहूर अभिनेता prabhas की वर्क फ्रंट की बात करें तो prabhas कल्कि अट्ठाईस अट्ठानवे एडी के इसके बाद कई परियोजनाओं से लगातार काम करें। बता दें कि prabhas इन दिनों अपनी फिल्म सलार टू की शूटिंग में व्यस्त है। prabhas की कई फिल्में लाइफ लाइन में है, जिनमें शामिल है एनिमल के निर्देशक संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म स्पिरिट, कल्कि टू, सलार टू ये फिल्में शामिल है। इनके बाद भी ये फिल्में भी आएगी जो बॉक्स ऑफिस हिला देगी। rajasaab एक हॉरर कॉमेडी फिल्म है और इसका निर्देशन maruthi करें। काफ़ी अच्छी मूवीज रहने वाली है, आप जरूर इसका ट्रेलर देखिए, ग्लिम्स देखिए। बहुत जल्दी मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए कलेक्शन के साथ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, आपने ख्याल रखें।